अस्सलाम वालेकुम, welcome to another topic of Power Query. आज हम Power Query के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बात करेंगे और वो है आपकी data source सेटिंग। जैसे कि हमने अपने लास्ट लेक्चर के अंदर देखा था कि किस तरीके से हम अपनी मल्टीपल शीट्स को जो है वो एक ही शीट के अंदर कंबाइन करके जो है वो लाते हैं, अपेंड करके लाते हैं Power Query Editor के जरिए। अब आपको जैसे स्क्रीन के ऊपर अपेंड हुआ हुआ डाटा जो है वो शो हो रहा है। सबसे पहला काम मैं ये करता हूं कि यहां पर मैं राइट क्लिक करके और इसको एडिट पे क्लिक कर देता हूं और अपनी Power Query Editor की विंडो जो है वो ओपन कर लेता हूं। अब इसमें आप ये देखें कि यहाँ पर मैंने अपेंड वन जो है वो सेलेक्ट किया हुआ है और यहाँ पर मुझे सोर्स नज़र आ रहा है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें जो है वो बताता हूँ। जैसे ही आप देखें यहाँ पर मैं सोर्स के ऊपर क्लिक करूंगा तो वो मुझे एक ये चीज़ बताएगा कि ये जो अपेंड वन है ये मेरे पास कहाँ से आया है। ये मेरे पास इन डिपार्टमेंट वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स से जो है वो अपेंड वन मेरे पास टेबल जो है वो बना है इन सारी शीट्स को मिला के। यहां पर मैं ओके पे क्लिक कर देता हूं। अब ये डिपार्टमेंट वन से लेके डिपार्टमेंट सिक्स तक जो है ये सारी शीट्स मेरे पास किसी एक सोर्स से आई हैं। अब इसी तरीके से आप देखें यहां पर मैं किसी भी एक डिपार्टमेंट के ऊपर क्लिक कर लेता हूं। फॉर एग्जांपल मैंने डिपार्टमेंट वन के ऊपर क्लिक किया और डिपार्टमेंट वन पे क्लिक करके यहां पर सोर्स पे आ गया। अब जैसे ही सोर्स पे आके मैं यहां पर क्लिक करूंगा तो ये मुझे ये बताएगा कि जो ये फाइल है मेरे लैपटॉप के अंदर इस फाइल की लोकेशन जो है, इस फाइल का सोर्स जो है वो किस लोकेशन के ऊपर पड़ा हुआ है। तो ये मुझे बता रहा है कि ये डी के अंदर पड़ी हुई है, फाइल पाथ जो है डी के अंदर एक फोल्डर है सेकंड फोल्डर, उस सेकंड फोल्डर के अंदर ये डिपार्टमेंट सेल्स के नाम की एक फाइल है ये पड़ी हुई है। यानी कि इस टाइम ये डिपार्टमेंट वन से लेके सिक्स तक जो इसका सोर्स है फाइल का वो ये है। मैं इसको यहां पर ओके पे क्लिक कर देता हूं और यहां पर मैं आके क्लोज एंड लोड पे क्लिक कर देता हूं। तो आप देखें मेरे पास अब ये अपेंड वन वाला टेबल जो है जिसके अंदर सारे डिपार्टमेंट्स हुए हुए हैं वो यहाँ पर आ गया है। मैं यहाँ पर सबसे एंड में आ रहा हूँ, सबसे आखिरी रिकॉर्ड जो है वो मेरे पास डिपार्टमेंट सिक्स के अंदर है। अब मैं आपको बताता हूँ सोर्स वाली बात। मैं देखें यहाँ पर आया हूँ, ये मेरे पास फाइल पड़ी हुई है। यहाँ पर मैं इसके ऊपर प्रॉपर्टीज पे क्लिक करता हूँ जो मेरी सोर्स फाइल है, यानी जिसके थ्रू मैंने ये अपेंड वन टेबल पूरा बनाया है। तो आप देखें वो मुझे ये बता रहा है कि ये जो मेरी सोर्स फाइल है इसकी जो लोकेशन है ये डी है और ये सेकंड फोल्डर है। और आप देखें सेकंड फोल्डर के अंदर जो फाइल का नाम है वो डिपार्टमेंट सेल्स है। तो ये पूरी वही सोर्स लोकेशन बन गई जो मैंने अभी आपको दिखाई थी। अब सिंपली मैं इसको यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ।
अब जैसे ही इसको मैं यहाँ पर ओपन करूंगा तो इस टाइम मैं डिपार्टमेंट सिक्स में सबसे आखिरी रिकॉर्ड पे खड़ा हूँ। मैं सिंपली क्या काम करता हूँ, मैं इस पूरी रो को यहाँ पे कॉपी करता हूँ और यहाँ पे नीचे पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे डिपार्टमेंट सिक्स की जगह पे लिख देता हूँ डिपार्टमेंट सेवन, यानी कि मैंने डिपार्टमेंट सिक्स के नीचे एक रो ऐड की है और उसके जो स्टार्टिंग है वो डिपार्टमेंट सेवन से हो रही है। मैं इस फाइल को करता हूँ सेव और यहाँ पर इसको कर देता हूँ क्लोज और यहाँ पर आके अब मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ। आप देखें मेरे पास थ्री डबल एट फोर रिकॉर्ड है, अभी ये थ्री डबल एट फाइव हो जाएंगे। जैसे ही देखें मैंने यहाँ पर इसको रिफ्रेश किया, ये three double eight five records हो गए। अब मैं क्या काम करता हूँ, मैं यहाँ पर सबसे नीचे आ जाता हूँ। तो आप ये देखें सबसे आखिर में मेरे पास एक रिकॉर्ड ऐड हुआ हुआ है डिपार्टमेंट सेवन, इसी तरह करके, और बाकी सारा डाटा ऊपर वाला ही है। अब मैं क्या काम करता हूँ, सिंपली मैं यहां पर आता हूं, मैं इस फाइल को यहां से कट करता हूं और अब इस फाइल की लोकेशन चेंज कर देता हूं। यहां पर मैं आके इसको Rameez Hussain E academy के अंदर सेव कर देता हूं। अब आप देखें मैंने इस फाइल की लोकेशन जो है वो चेंज कर दी है। अब मैं यहां पर आता हूं, इस फाइल को ओपन करता हूं और अब इसी तरीके से मैं इस पूरी लाइन को कॉपी करता हूं, नीचे पेस्ट कर देता हूं और अब यहां डिपार्टमेंट सेवन की जगह पे जो है वो डिपार्टमेंट एट लिख देता हूं। इस फाइल को सेव करता हूं, सेव करके जो है यहां पर इसको क्लोज कर देता हूं। अब यहां तक हो गई एक बात। अब आप देखें आपके पास यहां पर कितने रिकॉर्ड आ रहे हैं, थ्री डबल एट फाइव रिकॉर्ड आ रहे हैं। अब जैसे ही यहां पर मैं रिफ्रेश करूंगा तो आप देखें उसने मुझे यहां पर एक एरर दे दिया है, data source error, could not find D second folder department sales, जो एक्सेल की फाइल है वो। अब वो मुझे ये कह रहा है कि जो मेरा data source है Power Query Editor के अंदर वो data source मिल ही नहीं रहा क्योंकि वो data source चेंज हो गया है। तो अब सिंपली मैं क्या काम करूंगा, मैं यहां पर आऊंगा, यहां पर आके एडिट के ऊपर क्लिक करूंगा। यहां पर मैं एडिट के ऊपर आके मैंने क्लिक किया। अब आप देखिए मेरे पास Power Query Editor की विंडो जो है वो ओपन हो गई है और यहां पर आपको एक रेड और व्हाइट सी लाइन जो है वो नजर आ रही है, जो चीज शो कर रही है कि आपका data source जो है वो चेंज हो गया, वो data source अब मैच नहीं कर रहा। अब सिंपली देखें मैं यहां पर क्या काम करता हूं, मैं डिपार्टमेंट वन को सेलेक्ट करता हूं, यहां पर मैं सोर्स में आता हूं, यहां पर सोर्स पे क्लिक करता हूं। सोर्स पे क्लिक करने के बाद जो है यहां पर मैं ब्राउज पे आ जाता हूं और अब मैं यहां पर जो मेरा वो वाला फोल्डर है जिसके अंदर मैं अपनी फाइल को लेके गया हूं Rameez Hussain E Academy के अंदर, यहां पर आके मैं इस फाइल को सेलेक्ट कर लेता हूं और इंपोर्ट पे क्लिक कर देता हूं। अब मेरे पास डिपार्टमेंट वन का जो सोर्स है वो यहां पर चेंज हो गया है और वो अब बन गया है D Rameez Hussain E academy department sales Excel की फाइल। यहां पर मैं इसको ओके पे क्लिक कर देता हूं। आप देखें अभी भी ये रेड लाइन जो है वो नहीं हटी। अब इसी तरीके से यहां पर मैं डिपार्टमेंट टू के ऊपर आता हूं, सोर्स पे क्लिक करता हूं, यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और इसी तरीके से ब्राउज पे क्लिक करके मैं अपनी फाइल को जो है वो सेलेक्ट करता हूँ और इंपोर्ट पे क्लिक करता हूँ तो आप देखें डिपार्टमेंट टू की लोकेशन भी जो है वो चेंज हो गई है। एंड सो ऑन मैं अब इसी तरीके से डिपार्टमेंट थ्री फोर फाइव सिक्स सब की लोकेशन जो है वो चेंज करूंगा। अब आप देखें मैंने अपने सारे डिपार्टमेंट्स के जो सोर्स हैं वो चेंज कर दिए हैं और उनको सही कर दिया है। तो आप देखें यहाँ से अब जो मेरे पास रेड लाइन थी वो ख़त्म हो गई है और अब यहाँ पर ग्रीन लाइन आ गई है। अब सिंपली यहाँ पर मैं क्लोज एंड लोड पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर आके अब आप देखें मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ। जैसे ही अब मैं इसे रिफ्रेश करूंगा तो आप देखें मेरे पास थ्री डबल एट फाइव से थ्री डबल एट सिक्स रिकॉर्ड हो गए हैं। और अब हम सबसे एंड पे जाके देख लेते हैं। यहाँ पर हम सबसे एंड में आ जाते हैं तो आप देखें जो हमने लास्ट रिकॉर्ड अपना ऐड किया था वो यहाँ पर जो है वो हमारे पास आ गया है। इसी तरीके से फॉर एग्जांपल अगर आपको कोई भी Power Query Editor की फाइल जो है वो भेजता है और उसके साथ आपको data source की फाइल भी भेजता है तो आपको क्या काम करना पड़ेगा, इसी तरीके से जब आप उसे अपने कंप्यूटर के अंदर सेव कर लेंगे तो आपको Power Query Editor open करना पड़ेगा जैसे अभी मैंने किया है, और वहां पर आपको सोर्स जो है वो चेंज करना पड़ेगा और उसके अंदर आपको अपने लैपटॉप की लोकेशन जहां पे आपने अपनी सोर्स फाइल रखी होगी वो सेलेक्ट करनी पड़ेगी, तभी आपकी सोर्स फाइल के अंदर चेंजिंग्स जो हैं वो आपकी इस शीट के अंदर जो है वो रिफ्लेक्ट होंगी। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक था आज का कि किस तरीके से हम अपने data source की सेटिंग्स जो है वो कर सकते हैं। इसके बगैर आप Power Query Editor के ऊपर जो है वो काम कर ही नहीं सकते। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट लेक्चर था, अगर आपको समझ नहीं आया तो आप इसे एक दो दफ़ा दोबारा देखिए ताकि आपके कॉन्सेप्ट्स जो है वो क्लियर हो जाएं। तो होपफुली आपको आज का लेक्चर जो है वो पसंद आया होगा और समझ आया होगा कि किस तरीके से हम अपने data source की सेटिंग जो है वो कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप इसे लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।